चाल चत्र अभ्यान की और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं हमारे अभ्यान का सहयोग करने के लिए वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दिये गए लिंक पर जाएं कुछ महीने पर दे दिजे दो महीने तीन महीने पर लेकिन वह भी नहीं मिलता है चालिस-चालिस महीने हो गए बताईगे और हम लोग बाचित कर रहे हैं मदरसा अधुनी करन सिच्छकों से जिए उन जिनको पिछले चालिस महीनों से वेतन नहीं मिला है मोधी सरकार जब सत्ता में आई थी तो उसने बहुत बड़ी-बड़ी बाते की थी और मदरसों के बारे में भी कहा था कि हम चाहते हैं कि जो मुसल्मान हैं उनके हाथ जो एक हाथ में कुरान और दूसरे हाथ में कंप्यूटर हो और ये सिच्छक यहाँ पर साइंस और हिंदी अंग्रेजी और कंप्यूटर पढ़ाते हैं लेकिन पिछले 1993 से लेकर अब तक उनको एक तो कम वेतन मिलता था लेकिन समय से मिल जाता था लेकिन जब से यह सरकार आई है तब से उनको वेतन भी नहीं मिल ला है तो हम उनहीं से जानते हैं कि उनकी क्या दिकते हैं और ऐसी इस्तितियां क्यों बनी हैं 12,000 हम लोगों को central government से सहली मिलती है और 3,000 is state government से हम लोग के सहली लगबबक 40 महीने हो गए और अभी तक सहली आही नहीं लिए और सहली ना आने के वैसे आप समझ सकते हैं कि कितनी आर्थिक परशानी हैं से हम लोगों को जूजना पड़ता है सिव इसके अलावा हम लोग के प सबस्क्त Nie하면 कि हम लोग को प्रतिमाह दिया जाए और एक साथ लग explorAyya को और अ. कभी वह दो मेने की मेंने की बेशते हैं कभी चार मेंने की बैस्ते हैं कभी छे मेने की आती एक दो जो मेने अगर वो होम्ट्यूशन वगरा ना किया जाए तो रोटी के लाले पढ़ जाएंगे. अब साथ में जो है साइड में होम्ट्यूशन वगरा किया जाता है, इसके भरोसे कब तक रहा जाएगा? अब सरकारी ये कह थी के वजट जब होगा तो हम जारी करेंगे. मैं आपको यहां पता देना चाहता हूँ कि दिसंबर 2018 में अलशंकेक आयोक के चेर्मैन साब आई हुए थे, एक सरदार जी जे, ना मैं थोड़ा मिस कर रहा हूँ, वो सरकेट हाउस में रुके हुए थे, तो हमारे संगधन के पताधिकारी, यानि एक प्रतिनी मंडल उनसे मि सुचना, बोले कि मैं कुछ बोलूँगा नहीं, सिर्फ मैं समस्यां ही सुनूँगा आप लोगों की, तो हम लोगों की समस्यां को सुना, काफी गंभीरता पूरवक से, और फिर बात में उन्होंने आस्वसन दिया कि मैं जा रहा हूँ, और मैं अपनी रिपोर्टिंग करू सुचना भेजी गई ततकाल, तो हम लोगों के यह उम्मिद लगी कि आप जल्दी ही बजट वगारा जारी होगा, लेकिन अभी तक छे महीने हो गया लगबग, अभी तक कोई बजट नहीं आया है, लगबग 40 महीने का मांदे 12,000 रुपए के हिसाब से आप काउंड कर लीज जबकि मैं यहां बहुती पुराना मदर्सा है, 1984 से यह संचालित हो रहा है, हम लोग टीचर भी पुराने हैं, ऐसा नहीं कि कोई नया अपाइंडन्ट हुआ हो, कि वह वह वेरिफिकेशन करेंगे, जाच करेंगे, उन्होंने जारी नहीं किया, और लगबग 8 दिन तक मेरी म सी चूट में चला गया होता है, और हमारी मीडिया ने इस मामले को काफी उच्छाला था, काफी उनकी किरकरी भी हुई थी, मैं आप लोगों से जाना चाहता हूँ, क्योंकि जिब 40 महिने से वेतन ना मिले, तो आप लोगों को तो घर भी चलाना पड़ता है, आप लोग बहतर समझती हैं, तो क्या आप लोगों को यह समस्याएं हो रही है, किस तरह की दिकते हो रही हैं घर से लेके मदर से तक? देखे सर हम लोग को हमको आई हुए यहां पे पांच-छे साल हो रहे हैं लेकिन 15-16 से हम लोग की सेलरी नहीं आ रही है और घर वालों का दबाओ पड़ रहा है कि अब छोड़ दीजे छोड़ दीजे लड़कियों के लिए एक ही आप्शन होता है या तो घर चुपे बैठे काम या थे जा है आतों सर्विस करें। और हमारी ही विधर है की हम लोग कर ध्यान दिया जाए और जादधते ज्याद हमनों की मदद की जाए। तो आपको क्या़ प्रदेश सरकार काραव का जो अनसाधान मिलता है जोसे कैसे काम चलता होगा आपका। किा काम चलता, बस यह समझेधे हैं, कि घो हो जाता है, हाँ, कुछ आया, तसलिख बस थोड़ी सी ओ, जाती, क्या काम चलना, उससे क्या होगा, तीन हजार में क्या होने बाला बताईए, कुछ भी नहीं, मेरे वी दो बच्चे हैं मेरे बच्चे पढ़ते हैं किसके से काई सेंसे कर्ज लेगा कि पढ़ाया जाता है। क्या किया जाम आप बताएं कि मोदी जी कि यह पड़ी बाद में कि यह मैं आपirmें कम्प्योंटर ऑक हां न कुछ करी नी रहें। यह मैं जाना चाहता हूं यही तो हमेशा रोना होता था कि भाई पहलर सरकार नहीं है इसलिए प्राब्लम हो रही है तो जब यहां पर योगी जी की सरकार बनी तो हम लोगों को सबसे जादा खुशी हुई आप यकिन नहीं मानेंगे सबसे जादा अगर पूरे प्रदेश में हिंदुस्तान में कोई खुश हुआ है तो मदसा शिक्षक कि चलो भाई कम से कम दोनों जगों पर एक ही गवर्मेंट है तो अब हम लोगों की जो समस्याएं वो हल हो जाएंगे यहाँ तक कि योगी जी जब पहली बार गोरखपूर में आया प्रदान मुक्मंतरी बन करके तो गोरखणत मंदिर में हम लोगों ने मुलाकात की तो पहले तो वो हस पड़े बोले यार इससे पहले तो आप एक सरकार थी आपको लोगों कि आ तो कुछ किया नहीं सरकार तो किसकी है किसकी नहीं आप खो़ुभी जानते हैं लेकिन अब हम लोग की खुशी यह है कि आप जो अपने ही है पहले सांसे थे मुक्मंतरी हो गए और सबसे बड़ी खुशी की बात ये कि दोनों सरकारे एक ही पार्टी की है अब हम लोग का मशानी से हो जाएगा तो उन्होंनों भी आश्वासन दिया, उन्हों बला कि ठीक है, अभी मैं नयाने, अभी तो आज पहला दिन मैं यहां आया हूँ, मुझे समय दीजे, छे महीना साल बर का समय दीजे, आप लोगे सारी समसाय दूर हो जाएंगे, बड़ सर अभी तक नहीं हुआ, जब कि इस बी है, दोरा रविया कहते कुछ और हैं, करते कुछ और हैं, हाला कि मैं आपको बताओं कि इस योजना में ऐसा नहीं कि सिर्म मुस्लिम ही जुड़े हुए, इसमें गहर मुस्लिम ही हैं, हिंदू हमारे भाई बैन भी हैं जो पढ़ाते हैं, बहुत से आपके गोरगपूर में करिबं 1.500 करीब ऐसे टिचर मिलेंगे जो हिंदू हैं, ऐसा नहीं किसी मुसलिम ही इसमें हैं, और सब लोग जा कर कि मिलें, सब लोग अपनी बाते करते हैं, लेकिन गवर्बर्मेंट ध्यान नहीं दे रही है, अग क्या है किस बिना पर ध्यान नहीं दे रही, हाला कि चोड़ी सब किलियर हो जाएगा तब हम लोगों को और बेनिफिटों का कि भी हो सकता है जल्दी से पर्मेंट हो जाए तो केंद्र आपको क्या लगता है कि केंद्र सरकार क्यों हो क्यों कि इतना लंबा करते कुछ और हैं करते कुछ और मुझे तो एक यह डाउट है हम लोगों को मैक्सिमम टीचर्स को कि इससे पहले भी एक बार हम लोगों का साज़ मिलती रहती है सारी चीजें किलियर हो जाती है तो हम लोगों को यह था कि चुनाओं से पहले कुछ नी कुछ नेकुछ हम लोगों कहो जा और नहीं हुआ अब हम लोगा डरे एक ये भी है कि सरा ऐसादर ना हो कि फिर जब गवर्मेंट नहीं बने इनकी बने या जिसकी भी है फिरी ये ये भी न लेपस कर जाए ये olha को एक विशता रहा है तो एक शिछकोंने के नाती भी और एक महिला होने के नाती भी आप लोग की इस आप लुख चाहते हैं कि जो मुद्धे उठने चाहिए और उस पर काम करनी चाहिए जो भी सरकार आए अजिक अब काम हो तब नहीं किया कहा जाए अब ही तो नहीं कोई उमीद दिखाई दे रही है फिलाल और खेर अगर कुछ करते हैं तो हम लोग जरूर भाई देंगे करेंगे अपना काम जो है कि आप सब लोग सुख पता होगा कि सचर कमेटी एक बनी थी और उसने कहा था कि मुसल्मानों की इस्तिती है वो दलितों से भी कापी पीछे है और उसमें भी जो मुसलिम महिला हैं उनकी इस्तिती और भी खराव है और उस कमेटी के रिपोर्ट आ गई सब के लिए तो जो हैं हम चाहते हैं की हलता कि हम जयसे राज सरकार और टियों पे ज़्यान ध्यान देती हैं तो हम लोग भी इस देश्ट की बेटिया हैं और हम चाहते हैं कि मुस्लिम जो düठे हुए है उन पर ज्यादद ज्यादा धिया जाए और खासकर जो मुस्लिम समाज में जो बेटिया उन पर ध्यान दिया जाए क्योंकि बेटियों के से ही ये देश आगे बढ़ता है तरक्की करता है कि पिछले पांच साल में मोदी जी ने बहुत नारा दिया बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ तो आप क्या सोचती है कि कुछ किया है कि क्यों नारा इरा देखिये अगर यहां पे ध्यान नहीं दिया जाएगा बेटियों पर तो ये देश आगे नहीं बढ़ पाएगा और जो कि हम लोग बहुत पढ़ लिक कर महिनत से आगे बढ़ कर काम कर रहे हैं देश के साथ कंदे से कंदा मिला के चल रहे हैं तो इस तरफ ध्या आप लोग को बहुत बहुत धन्यबाद चल्चित्र अभियान और गोरपुन ने लाइन से जुड़ने के लिए और हमारे साथ बात चीत करने के लिए हम लोग लगतार कई दिनों से इस चुनाओं के दौर में हम बुन्यादी समस्याओं और मुद्दों पर उठाने की कोशि तो आज आप लोगों से बातचीत हुई और बहुत अच्छा लगा आप लोगों को बहुत दो सुक्रिया और आप लोग जुड़े रहेंगे गोरपुन ने लाइन से